कैसे हो भाई सभी प्यारे प्यारे साथियों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल teachers adda पर। मैं हूं आयुष चौहान और रोजाना की तरह किसी नई वैकेंसी, किसी नई जानकारी के साथ आपके सामने खड़ा हूं। इस वीडियो को थोड़ा ध्यान से देखिएगा क्योंकि आज वाली वैकेंसी ने मेरा भी दिमाग हिला दिया है और उन सारे अभ्यर्थियों का भी दिमाग हिला दिया है जो इस फॉर्म को फिल करेंगे। तो आओ समझ लेते हैं क्या वैकेंसी है, क्या हमारे लिए संभावनाएं बनती है, कौन लोग फिल कर सकते हैं। उन सारे पहलुओं को समझने के लिए आपको पूरी वीडियो को देखना पड़ेगा। कहानी शुरू होती है झारखंड राज्य से। झारखंड राज्य में क्या होता है, पचास हजार शिक्षकों के पद माननीय मुख्यमंत्री जी क्या करते हैं, स्वीकृत करवा लेते हैं कि हमें पचास हजार शिक्षकों की आवश्यकता पड़ेगी। ठीक, इसे वो कहते हैं, मैं दो हिस्सों में निकालूंगा, छब्बीस हजार अभी निकालूंगा और चौबीस हजार बाद में निकालेंगे। उसका क्या कारण है, उसके क्या वजह है, उस पर भी मैं चर्चा करूंगा। तो अभी छब्बीस हजार पदों पर भर्ती हो रही है। इसमें सभी राज्यों के लिए खुशखबरी वाली बात यह है कि माननीय हाई कोर्ट, पहले झारखंड की भर्तियों में नियम होता था कि दसवीं बारहवीं पास छात्र ही भर पाते थे, तो माननीय हाई कोर्ट उस नियम को हटा देता है कि जिसने दसवीं बारहवीं झारखंड से की है सिर्फ उसे ही मत बनाइए, सब लोगों को फॉर्म फिल करने दीजिए। तो अब सब लोग फॉर्म फिल कर सकते हैं। झारखंड में पीजीटी की वैकेंसीज आ चुकी हैं, उस पर भर्ती प्रक्रिया चल रही है, एग्जाम होना है, तो वहां पर सब लोगों ने फॉर्म फिल किया ही था। अब जो वैकेंसीज, ये छब्बीस हजार वैकेंसीज आई हैं, ये वैकेंसीज आई हैं पीआरटी और टीजीटी के लिए, यानी पहली से पांचवी का जो टीचर बनना चाहता है, छठी से आठवीं का जो टीचर बनना चाहता है। इन वैकेंसीज को जो है जिलेवार, मतलब पूरा किस डिस्ट्रिक्ट में कितनी वैकेंसीज है, वो सारी चीजें इसमें क्लियरली मेंशन है कि कहां कहां पर किस जगह पर कितने पद आए हैं। मैं आपको थोड़ा सा बेहतर जानकारी देने के लिए इसका बाइफर्केशन कर देता हूं कि इसमें इन छब्बीस हजार में से पहली से पांचवी वाली वैकेंसीज कितनी है, तो ये वैकेंसीज है ग्यारह हजार। छठी से आठवीं में जो मैथ साइंस की वैकेंसीज हैं, जो आ, मतलब गणित और विज्ञान के अध्यापक बनना चाहते हैं, उनकी वैकेंसीज पांच हजार है, पंद्रह हजार है। इसमें किसी में पांच हजार दो है, किसी में पांच हजार आठ है, किसी में चार हजार नौ सौ नब्बे वैसे है, वो संभाल लेना तुम लोग। जो भाषा के अध्यापक बनना चाहते हैं, किसी लैंग्वेज के टीचर बनना चाहते हैं, उनकी जो वैकेंसी है वो पांच हजार है। और जो बनना चाहते हैं एसएसटी के टीचर, एसएसटी कॉमर्स वाले इसमें वैलिड है। बड़ी खुशखबरी की बात यह है उन लोगों के लिए, तो पांच हजार पद ये हो गए। तो वैकेंसी की डिटेल आप लोगों को समझ आ गई कि कितनी वैकेंसी है। उसका पूरा जो नोटिफिकेशन है वो नीचे मैं लिंक लगा दूंगा, आप लोग डाउनलोड कर लेना। उस लिंक पे जाके मेरे नाम से एक लिंक होगा, ऐप पे जाना, वहां पर ब्लॉग में आपको पूरा लिंक मिल जाएगा। तो ये सारी वैकेंसीज है जो जिलेवार दी हुई है। अब हम इससे थोड़ा आगे चलते हैं। आगे नोटिफिकेशन में क्या दिया हुआ है, बहुत बड़ा नोटिफिकेशन है, एक सौ तीस पेज का नोटिफिकेशन है। सारा पढ़ा, दो तीन बच्चों से, झारखंड के लोकल बच्चों से डिस्कस किया, तब जाकर नोटिफिकेशन के सारे पॉइंट्स क्लियर हुए। ये तो इतनी डिटेल तो वैकेंसीज की है। अब बात कर लेते हैं क्या क्या चाहिए होता है, क्या क्या उसके नियम है। सबसे पहले चलते हैं यहाँ पर इंटरमीडिएट प्रशिक्षित सहायक आचार्य, यानी कि प्राइमरी टीचर को जो है इंटरमीडिएट प्रशिक्षित सहायक आचार्य कहा जाता है। क्या क्या चाहिए होता है, काफी सिंपल से नियम है जो केवीएस वगैरह में होते हैं कि आपने प्लस टू पास किया हो पचास परसेंट नंबरों के साथ, और आपने साथ में जो है बीएड वगैरह किया हो, या तो बीएड किया हो या कोई डिप्लोमा किया हो, कोई भी चीज़ आपने कर रखी हो। अगर बीएड किया है तो स्नातक स्तर पर पचास परसेंट हो, जो केवीएस वगैरह में सारी जगह होता है। लेकिन यहाँ पर एक डरा देने वाला आपको मैसेज दिखेगा ये कि वही लोग भर पाएंगे जिन्होंने पहली से पांचवी, भाई प्राइमरी का टीचर है, पेपर वन पास किया हो, लेकिन कौन सा पेपर पास किया हो, jharkhand TET। अब jharkhand TET की मैं तुम्हें कमाल की बात बताऊं, आप तो सर अभी कह रहे थे सब लोग भर पाएंगे, अब तो आप jharkhand TET वाली बात ला रहे हो। आएंगे समझाएंगे, समझो पहले। jharkhand TET जो है दो हज़ार तेरह में हुआ था, दो हज़ार सोलह में हुआ था। jharkhand TET दो हज़ार सोलह के बाद हुआ ही नहीं है, तो वो तो अभ्यर्थी मिलने ही नहीं है। jharkhand TET दो हज़ार सोलह में एक लाख बच्चों ने पास किया था, उसके बाद अब तक सात सालों में किसी की नौकरी लग गई होगी, कोई केवीएस में लग गया होगा, कोई आ, हो सकता है सिपाही बन गया हो, कोई दरोगा बन गया हो। पचास भर्ती आती हैं, एक लाख लोगों ने पता नहीं कितनी सारी चीजें की होंगी, तो हो सकता है पचास साठ हजार बच्चे उसमें से आज तैयार हो फॉर्म फिल करने के लिए, उसकी भी फिर बाइफर्केशन है, तो वो सारी चीजें हैं। तो दो हज़ार सोलह के बाद jharkhand TET हुआ ही नहीं है। अब आप कहोगे अब क्या होगा, इसके लिए बालक जो है हाई कोर्ट पहुंच चुके हैं। इस चीज को समझाने के लिए मैं आपको थोड़ा सा क्लियर कर देता हूं। ये जो वैकेंसी आनी थी पचास हजार, इसमें से दो हज़ार सोलह वाले बालकों का तो जो मैंने आपको पंगा बताया वो बताया ही। माननीय मुख्यमंत्री जी का कहना है कि ये जो छब्बीस हजार है ये अभी ले लेते हैं, जो अगली चौबीस हजार आएंगी उससे पहले हम jharkhand TET ले लेंगे। लेकिन बच्चे पहुंच गए हाई कोर्ट, और हाई कोर्ट से नब्बे परसेंट ये उम्मीद है कि हाई कोर्ट कहेगी कि सात साल से ना तो तुम jharkhand TET कराए हो, ऊपर से तुम कह रहे हो कि भर्ती करेंगे, तो वो बोलेंगे ऑब्वियसली कि या तो आप पेपर लो jharkhand TET, या फिर आप क्या करो <coughs> कि CTET वालों को अलाउ करो। तो इसमें नब्बे परसेंट उम्मीद है CTET अपीयरिंग वाले और जो बच्चे CTET पास है उन्हें इसमें एलिजिबल किया जाएगा, क्योंकि टाइम तो नहीं है पेपर कराने का, क्योंकि फॉर्म स्टार्ट हो रहे हैं आपके आठ अगस्त से फॉर्म स्टार्ट हो रहे हैं, सितंबर में लास्ट डेट है। अब चलते हैं वापस हमने नोटिफिकेशन की तरफ। तो jharkhand TET वाला पॉइंट आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। इसके बाद अब मैं आप लोगों को समझाता हूं जो टीचर बनना चाहते हैं टीजीटी के, यानी छठी से आठवीं वाले आप टीचर बनना चाहते हैं, तो छठी से आठवीं में आपने बीएड किया हो और ग्रेजुएशन में वो सब्जेक्ट पढ़ा हो, जैसे कि केवीएस में होता है, एनवीएस में होता है, दिल्ली में होता है, बिहार में होता है, जैसे सब जगह होता है।
वैसे ही आपने वो किया हो और साथ में झारखंड का टेट पेपर टू पास किया हो, जे टेट पेपर टू जो छठी से आठवीं के लिए होता है। फिर मैं आपको क्लियर कर दूं, 2016 के बाद हुआ ही नहीं है, तो उस पर नियम आ जाएगा, CTET अपीयरिंग वालों को अलाउ किया जाएगा तो ही लोग फॉर्म भर पाएंगे, वरना वैकेंसी खाली चली जाएगी, कोई उद्देश्य नहीं होगा। अब खाली चली जाएगी तो 2023 के एंड में देंगे या 2024 के शुरू में देंगे। अब चलते हैं आगे भाई। <clears throat> अच्छा, थोड़ा सा नियम समझ लीजिए कि न्यूनतम उम्र और अधिकतम उम्र क्या है। भाई न्यूनतम उम्र जो है वो 21 साल है, यानी कि 21 साल कम से कम आपकी उम्र होनी चाहिए, और अधिकतम जो उम्र है वो है 40 साल। लेकिन इसमें भी एक नियम है, 2019 तक आपकी एज काउंट की जा रही है, तो लगभग इसमें चार साल और जोड़ लो, 40 और चार चवालीस साल इसमें एज मांगी जा रही है। ये मैंने आपको जो है बताया है ये वाला पॉइंट, और ये क्या दोनों के लिए है? ये शायद दोनों के लिए है, इसमें कोई ऐसा कोई खास अलग से वो है नहीं कि ये सिर्फ उन्हीं के लिए है, मतलब छठी से आठवीं या पहली से पांचवीं के लिए, सबके लिए था। बाकी सारे प्रमाण पत्रों वाली बातें हैं कि आरक्षण वगैरह जो हर जगह होता है वो यहाँ भी है, कोई अलग नहीं है। आवेदन जो है ऑनलाइन किए जाएंगे, आप लोग ऑनलाइन जाकर फॉर्म फिल कर सकते हैं। ऑनलाइन फॉर्म फिल करने के लिए आपको जो है इस वेबसाइट पर जाना होगा, J S S C dot N I C dot in. वहां पर इस नाम से आपको नोटिफिकेशन दिखेगा, उस पर जाकर आपको फॉर्म फिल करने हैं। अपना फॉर्म फिल कर देना भाई। आवेदन की जो तिथि है, अंतिम तिथि, वो लगभग 9 सितंबर है, तो तब तक भर देना। 8 अगस्त से फॉर्म शुरू हो रहे हैं, 8 अगस्त से 8 8 2023 से 7 9 2023 तक फॉर्म आप भर सकते हैं। ये चीजें हो गई। परीक्षा का शुल्क वुल्क जमा कर देना है। पेपर जो होगा वो ऑनलाइन होगा, पेपर जो होगा ऑनलाइन होगा। अगर मल्टीपल शिफ्ट में किया जाता है तो नॉर्मलाइजेशन भी होगी। ये पॉइंट। अब चलते हैं सीधा एग्जाम पैटर्न की ओर। भाई इतना खतरनाक एग्जाम पैटर्न है ना, पसीना आ जाएगा ये पेपर देने में। मतलब झारखंड वाले तो कसम से ऐसे गजब टीचर ढूंढ के निकालेंगे ना कि ये तो मुझे नहीं लगता, बड़ी मुश्किल हो जाएगा। तीन पेपर होंगे भाई बेसिकली, एक एक करके मैं तीनों पेपर का आपको ब्यौरा समझा देता हूं। सबसे पहले इन्हीं दो से शुरू कर लेते हैं जिनमें भाषा वाला पॉइंट है। पहला पेपर जो है वो भाषा का पेपर होगा। तो भाषा का पेपर वन, पेपर टू, दो दो घंटे के दो पेपर कराए जा रहे हैं। इनको अभी समझ लेना क्योंकि प्राइमरी वालों के लिए भी यही रूल है और टीजीटी वालों के लिए भी रूल है, छठी से आठवीं के लिए। तो पीआरटी में पेपर वन जो होगा वो कराया जाएगा 100 नंबर का पेपर, 100 ही उसके अंक होंगे, लेकिन इसमें सिर्फ आहरक परिवर्ती है ये, यानी कि आपको एक फिक्स्ड क्राइटेरिया उतने नंबर लाने हैं। ये सिर्फ क्वालिफाइंग है, पास करना है इसे, इससे डरने की जरूरत नहीं है। तो ये सिर्फ क्या हुआ, पास करना है आपको और कुछ नहीं करना। पेपर टू, अच्छा इनमें से कोई एक भाषा चुननी है, हिंदी, इंग्लिश, मुंडारी, खड़िया, खुड़कू, कुशनाली, खरोटा, नागपुरी, बहुत सारी भाषाएं हैं इसमें। इनमें से कोई एक चुननी है, आप हिंदी ले लो या इंग्लिश, सिर्फ पास करना है उसे।
पेपर टू वो भी लैंग्वेज का ही पेपर है, दो घंटे का पेपर है, इसके नंबर जुड़ेंगे। लेकिन यहां पर जो भाषाएं पूछी जाएंगी हिंदी अंग्रेजी, ये बारहवीं स्तर की होंगी। इसमें जनरल पार्ट आपसे नहीं पूछा जाएगा। इसमें जैसे हिंदी है तो हिंदी साहित्य पूछेंगे, अंग्रेजी है तो इंग्लिश लिटरेचर पूछेंगे। तो ये पेपर टू जो है इंग्लिश का या हिंदी का जान लेगा आप लोगों की। मैं कह रहा था ना अच्छे टीचर ढूंढे जा रहे हैं। अब चलते हैं इस वाले पार्ट पर, इस वाले को समझ लो। इसमें आपका सामान्य ज्ञान एवं स्टेटिस्टिक्स, सामाजिक विज्ञान, विज्ञान एवं गणित, इससे डरने की जरूरत नहीं है। लिखा बेशक इसमें बारहवीं है आगे चल के, लेकिन जो सिलेबस दिया हुआ है वो दसवीं तक का दिया हुआ है। तो पीआरटी वालों को दो भाषा के टेस्ट देने, जिसमें से एक क्वालिफाइंग है, आपको तीस परसेंट नंबर लाने हैं। दूसरे वाले के नंबर जुड़ेंगे लेकिन वो बारहवीं स्तर का होगा। पेपर का जो ये वाला हिस्सा है ये दसवीं स्तर का होगा। इसमें साइंस, मैथ, आपका जीके और झारखंड की जीके, वो सारी चीजें होंगी। ये पेपर जो है आपका लगभग दो सौ नंबर का है। सौ नंबर का आपका पहला हो गया, तीन सौ में से आपके नंबर बनेंगे। जो सौ नंबर पहले वाले थे वो तो सिर्फ क्वालिफाइंग थे। तो ये मैंने क्लियर किया पीआरटी का। अब पीआरटी के बाद चलते हैं, ये सारा यहां पर सिलेबस दिया हुआ है, टॉपिक दिए हुए, मैंने आपको बता दिया किस स्तर का पूछा जाएगा। अब आ जाते हैं पेपर टू पे, यानी छठी से आठवीं वालों के लिए। छठी से आठवीं वालों के लिए जो पत्र संख्या एक है, जो पत्र संख्या एक है वो वैसे ही है, सौ नंबर का भाषा का पेपर होगा, सिर्फ पास करना है, कोई सी भी भाषा चुन लो। भाषा का स्तर बारहवीं नहीं, ये वाली जो भाषा है ये सिंपल होगी, दसवीं स्तर की होगी। जो दूसरी भाषा है पेपर टू में जो भाषा ले रहे हैं, दो जगह भाषा का पेपर ले रहे हैं ना, एक सौ नंबर का एक सौ नंबर का। पहले सौ वाले में सिर्फ चालीस लाने, दसवीं तक की पूछेंगे। जो दूसरे वाला है जिसमें सौ नंबर से की आपसे फिर से भाषा पूछेंगे, वो भाषा भाई आपकी होनी चाहिए किस स्तर की, बारहवीं स्तर की, जो पेपर वन में था। मतलब इसके जो पहले तीन पेपर है ना वो पीआरटी जैसे हैं। पेपर वन में क्वालिफाइंग भाषा, कोई एक भाषा पकड़ो सिर्फ चालीस नंबर ले आओ। दूसरी भाषा सौ नंबर का पेपर, नंबर जुड़ेंगे, स्तर बारहवीं। तीसरा पेपर वही आपका सामाजिक अध्ययन, सामसामयिकी, वही सारी चीजें मिक्स हैं इस वाले में। इस वाले में वही आपके सौ नंबर का सारा पार्ट मिक्स है। तो तीन पार्ट तो वही हो गए। पेपर चार जो है वो वैकल्पिक है, यानी आप अगर गणित विज्ञान के शिक्षक बनना चाहते हैं, आप सामाजिक विज्ञान के या भाषा के, तो इस वाले पार्ट में आपके पास चॉइस है, आप कोई सा भी एक चुन लो। एक सौ अस्सी नंबर का आपका पेपर होगा इसमें, और आपकी चॉइस आप कौन सा देना चाहते हैं। जैसे आप जिसके टीचर बनना चाहते हैं, सपोज करिए आप मैथ साइंस के टीचर बनना चाहते हैं, आपको इसे ध्यान से सुनना, अगर आप मैथ साइंस के टीचर बनना चाहते हैं तो गणित, भौतिकी, रसायन शास्त्र यानी कि मैथ, फिजिक्स, केमिस्ट्री और आपका जूलॉजी, बोटनी, इन पांच में से कोई तीन चुनने पड़ेंगे। यानी बायो, केमिस्ट्री, फिजिक्स, मैथ्स, इन सब में से आपको कोई तीन चुनने पड़ेंगे। अगर आप एसएसटी के टीचर बनना चाहते हैं तो इतिहास, भूगोल, राजनीतिक विज्ञान, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, आपका सोशोलॉजी, लेखा शास्त्र, व्यापार अध्ययन यानी कि बिजनेस स्टडीज, अकाउंट्स, ये सारी कौन सी चीजें हैं, ये कॉमर्स वाले पार्ट है। इन सात में से आपको कोई तीन चुनने पड़ेंगे, ठीक है। मैथ वालों को पांच में से तीन चुनने, एसएसटी वालों को सात में से कोई तीन चुनने हैं। आगे चलते हैं, यहाँ मैथ साइंस का एक ही टीचर होता है, एसएसटी का एक ही होता है। कॉमर्स भी आप चुन सकते हैं, कॉमर्स वाले बच्चे यहाँ पर वैलिड हैं। ध्यान रहे इसमें तैंतीस परसेंट मिनिमम लाने ही होंगे, वरना आप पेपर से बाहर। मिनिमम तैंतीस तो लाने ही है, अपने एक सौ अस्सी में से आपको तैंतीस परसेंट नंबर लाने पड़ेंगे, यानी कि लगभग साठ नंबर लाने पड़ेंगे। अब आगे चलते हैं, अ, ये हो गया पेपर वन, इसमें भाषा क्वालिफाइंग थी। इनका जो लेवल है वो ग्यारहवीं बारहवीं से ग्रेजुएशन टच कर रहा होगा, ठीक है। ग्यारहवीं बारहवीं का आपसे विषय पूछा जाएगा और ग्रेजुएशन टच कर रहा होगा। ये सारी चीजें हो गई। और कोई पॉइंट इसमें? पूरे पेपर में जो पूरा पेपर ओवरऑल है इतने नंबर उसमें लाने पड़ेंगे। मैंने आपको ये तो बता ही दिया कि इंडिविजुअल सब्जेक्ट में कितने लाने। पूरे पेपर की जब मेधा सूची बनेगी तो अनारक्षित और ईडब्ल्यूएस वालों को चालीस परसेंट नंबर लाने हैं, अनुसूचित जाति एससी एसटी और महिलाओं को बत्तीस लाने हैं, अत्यंत पिछड़ा वर्ग को चौंतीस लाने हैं, पिछड़ा वर्ग को six thirty six point five, जनजाति को तीस लाने हैं। तो इसमें ये सारे नियम हैं, ये देख लीजिएगा आप। और कोई नियम जो आप लोगों को समझना है तो ये सारे नियम थे। एग्जाम पैटर्न मैंने आप लोगों को बता दिया क्या होगा, मैंने एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आप लोगों को बता दी, नंबर ऑफ वैकेंसीज बता दी। तो ये सारी जानकारी थी। पचास हज़ार वैकेंसीज हैं टोटल, जिसमें से छब्बीस अभी निकाली जा रही है, चौबीस लगभग आपकी दो हज़ार तेईस के एंड या चौबीस के शुरुआत में निकाली जाएगी। इन छब्बीस हज़ार पदों में जो है वहाँ के कॉन्ट्रेक्चुअल टीचर्स और पूरे भारत से आप आवेदन कर सकते हैं, बशर्ते आपका झारखंड टेट दो हज़ार सोलह पास हो। सात साल पहले हुआ था तो वो वाला नियम हट जाएगा। हो सकता है कि इस पे या तो हाईकोर्ट नियम दे दे या सरकार की तरफ से नियम आ जाए, CTET अपीयरिंग वालों को अलाउ कर देंगे और CTET वालों को कर ही देंगे, क्योंकि दो हज़ार सोलह के बाद कोई टेट पेपर हुआ ही नहीं है वहां पर। अब चलते हैं अगले पार्ट पर, एग्जाम पैटर्न पर। वो बड़ा पेचीदा है, बहुत जबरदस्त पेपर पूछा जा रहा है। इसमें इंग्लिश लिटरेचर सबको पढ़नी पड़ेगी। मैंने भाषा वाले टीचरों का नहीं बताया ना, भाषा वाले टीचर रह गए, मैं उन लोगों का एक बार बता देता हूं। भाषा के जो बच्चे हैं, देखो आप सबको पचास परसेंट तो इंग्लिश आएगा, मतलब एक सौ अस्सी में से नब्बे नंबर की आपके पास इंग्लिश आएगी और नब्बे नंबर में आपकी चॉइस की भाषा आएगी। तो डरने की जरूरत नहीं है, इंग्लिश तो वैसे भी तुम ऊपर दे ही रहे थे ना, साहित्य वाला पेपर था सौ नंबर का भाषा वाला, वो यहाँ भी पचास परसेंट आएगा और पचास परसेंट अपनी मर्जी की भाषा चुन लेना। ये सारी चीजें हैं, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको सारे पॉइंट्स मैंने क्लियर किए होंगे। और जैसा कि मैंने कहा था भाई, इतना गजब ये नोटिफिकेशन ऐसे पढ़ने में समझने में जान निकल गई है, और ऐसे पेचीदा नियम बनाए हैं कि बच्चे पहले तो वैकेंसी वैकेंसी कर रहे थे तो इस नोटिफिकेशन में देख के बेहोश ना हो जाएगी, हमें इतना पढ़ना पड़ेगा यार। ग्यारहवीं बारहवीं स्तर का हर बच्चे से पूछना तो बहुत ही जबरदस्त चीज है। इंग्लिश लिटरेचर जो होती है वो एक ऐसी चीज है ग्यारहवीं बारहवीं की और हिंदी लिटरेचर की बहुत मुश्किल हो जाएगी, ठीक है। तो इसका जो नोटिफिकेशन है और सारी चीजें उसका लिंक मैं नीचे लगवा दूंगा, उस पर जाकर क्लिक कीजिए और देख लीजिएगा। बाकी बाय बाय, टेक केयर, फिर मिलेंगे किसी वीडियो में। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को लाइक कर लो।